अनुज ने मांगी भगवान से क्या इच्छा अनुपमा और अनुज बने आग का शिकार क्या मीनू सवश पाएगी प्यार के असली माईने नमस्कार मेरा नाम है सचिन राठोर और आप देख रहे हैं नुज बन इंडिया पर हमारा खास शो जो आपको एंटर्टेन्मेंट की खबरों से कुछ गुदाने की लिए हमेशा तयार रहता है आज हम बात करेंगे टीवी सीरियल अनुपमा की अनुपमा की कहानी इस वक्त काफी दिल्चस्ट और सप्राइज लेकर आ रही है हर नए एपिसोड में फैन्स को कुछ नया ट्विस्ट और टंस देखने को मिलते हैं अब अपकमिंग एपिसोड में आप देखेंगे कि कहानी में एक और शौकिंग मोड आने वाला है अनुपमा जहां लगातार अपनी बेटी आद्या और पती अनुपमा की बाड़िया की फिक्र कर रही है तो वहीं दूसरी ओर अनुपमा की वज़ा से आद्या का उससे दूर हो जाना लेकिन अप अपकमिंग एपिसोड में दोनों एक साथ एक बड़ी मुश्किल में फचने वाले हैं एपिसोड की शुरुवात होगी किंजल और मीनु के सीन से जहां पर मीनु हाल ही में भारत आई है और मीनु को समझा रही है किंजल कि उसे अपना लाइफ पार्टनर कैसा चुनना चाहिए भई वो बोलेगी कि अपना लाइफ पार्टनर बहुत सोच समझ कर चुनना किंजल उसे समझाएगी कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपकी शादी लव मारेज है या अरेंज मारेज लेकिन वो जिससे भी चुनेगी वो इनसान उसे समझता हो और उसकी परवा करता हो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है किंजल मीनु को समझाएगी कि mutual respect एक बहुत ही important चीज है और मीनु कहीगी कि उसे किंजल में कुछ हद तक अनुपमा की जलक दिखाई पड़ती है तो वही अनुच की तलाश में निकलेगा पूरा आश्रम पिछले एपिसोड में दिखाया गया था कि अनुच कबाडिया जमीन पर बैटे एक रजिस्टर पर पेंसे लगातार कुछ न कुछ लिखते रहे अब अपकमिंग एपिसोड में आपको पता चलेगा कि वो क्या लिख रहे थे दरसल अनुच कबाडिया ने कागस पर धेरो बार आध्या का नाम लिख दिया था और अब सभी घबरा जाएंगे और पता चलेगा कि अनुच घर में नहीं है बाला काका, सागर, इंद्रा बेन और अनुपमा और साथ में देविका सभी अनुच की तलाश में निकल पड़ेंगे और पता चलेगा कि अनुच उस कागस को लेकर मंदिर गया है उधर अनुपमा कवाडिया की तलाश में और लोग जाएगा उधर अनुपमा की भी तलाश में जो आश्रम के लोग गए हैं उनमें से अनुपमा की साड़ी में भी आग लग जाएगा अब देखना ये होगा कि अनुच इस सिचुएशन में खुद को और अनुपमा को कैसे बचा पाएगा और फिर अनुपमा की एक बार फिर से अनुच को मुसीवत से बचा कर लाएगी अपकमिंग एपिसोड काफी थ्रिलिंग रहने वाला है शो में अपडेट पाते रहने के लिए बने रहिए न्यूजवल इंडिया के साथ